हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 17 जनवरी से लेकर 23 जनवरी तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
तो चलिए जेमिनीज, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो आप लोगों के लिए प्रोफेशनल फ्रंट के लिए कार्ड्स हैं the moon and choose wisely. और देखिए मून का कार्ड कहीं अंधेरे की बात करता है, फियर इनसिक्योरिटीज़ की बात करता है, कन्फ्यूजन की बात करता है और कुछ ऐसा ही इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। तो सबसे पहली बात जेमिनीज, इस चीज़ को सुन के आपने परेशान नहीं होना है, क्योंकि टैरो गाइडेंस के लिए होता है और इस रीडिंग से गाइडेंस लेके कहीं किसी लेवल पे आप इन चीज़ों को इम्प्रूव भी कर सकते हैं। तो देखिए सबसे पहली गाइडेंस आप लोगों के लिए होगी कि आपने इस वीक किसी भी चीज़ को लेकर ओवर थिंक नहीं करना है, क्योंकि मून कहीं ओवर थिंकिंग की भी बात करता है। और देखिए जब भी, भी हम ओवर थिंक करते हैं तभी कहीं हमारे माइंड में नेगेटिव थॉट्स ज़्यादा आते हैं। और मैंने बहुत बारी आपको कहा है कि हमारा माइंड नेगेटिव थॉट्स के लिए बहुत बहुत फर्टाइल होता है। जैसे ही एक नेगेटिव थॉट आता है वैसे ही ये नेगेटिविटी मल्टीप्लाई होती है और कहीं हम अपनी ही क्रिएट करी हुई नेगेटिविटी में गुम होके रह जाते हैं। हम क्लियरली कुछ भी नहीं देख पाते हैं, हमारे डिसीजंस, हमारी चॉइसेस रॉन्ग होती हैं और फिर आगे जाके हम बहुत परेशान होते हैं। तो देखिए इस वीक इस चीज़ का आप बहुत ख्याल रखें कि कोई भी डिसीजन लें, कोई भी चॉइस लें, आप किसी इंसान से ज़रूर डिस्कस कर लें, स्पेशली देखिए जिनको आप ट्रस्ट करते हैं या फिर जो आपको लगता है कि बहुत एक्सपीरियंशियल हैं, अगेन उनसे डिस्कस करें, उनसे बात करें। और देखिए थोड़ा सा अपने फियर्स और अपनी इनसिक्योरिटीज़ को भी कैसे आप ओवरकम कर सकते हैं उसके ऊपर भी आप बहुत फोकस करें, क्योंकि देखिए ये भी मैंने आपको हमेशा कहा है कि फियर्स और इनसिक्योरिटीज़ हमारे माइंड की ही क्रिएशन होते हैं। इनफैक्ट देखिए ये भी नेगेटिव थिंकिंग का ही एक हिस्सा है।
तो इन्हीं सब चीज़ों से कैसे अगेन आप ओवरकम करें, देखिए इसके लिए आप किसी you know motivational speaker को भी सुन सकते हैं। आप मोटिवेशनल या फिर पॉजिटिव लोगों के साथ कनेक्ट करें, पॉजिटिव जगहों को विज़िट करें। ये भी चीज़ें आपको हेल्प करती हैं नेगेटिव एनर्जी से बाहर निकलने में। तो देखिए जो चीज़ आपके लिए वर्क करती है आप वो करें, लेकिन थोड़ा सा ख्याल रखें कि नेगेटिव एनर्जीज़ को आप बहुत ज़्यादा नर्चर ना करें या फिर आप बहुत ज़्यादा एनर्जी नेगेटिव एनर्जी को ना दें। और देखिए इस चीज़ को अगर आपने चेक करके ठीक कर लिया तो इस वीक की एनर्जीज़ को भी आप बेहतर कर पाएंगे। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए page of cups and positive movement forward का कार्ड है। तो देखिए पॉजिटिव मूवमेंट का कार्ड बहुत ही क्लियरली आगे बढ़ने की बात करता है, मूवमेंट और शिफ्ट की बात करता है। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो ये मूवमेंट, ये शिफ्ट सबके लिए डिफर कर सकती है। कुछ लोगों के लिए लिटरली या फिर सिंपली हो सकता है कि आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं या फिर आप ट्रैवल कर रहे हैं। और देखिए दोनों ही कार्ड्स में वाटर बॉडीज़ हैं, तो हो सकता है कि या तो आप ऐसी जगह को विज़िट कर रहे हैं जहाँ पर कोई वाटर बॉडी है, समुंदर है, रिवर है, लेक है, या फिर आप पानी के थ्रू ही किसी जगह पे जा रहे हैं। तो देखिए ये हो सकता है कि सबके ऊपर एप्लीकेबल ना हो, कुछ लोगों के लिए हो, लेकिन ऐसा भी एक you know possibility मुझे दिख रही है। और फिर से पॉजिटिव मूवमेंट फॉरवर्ड के कार्ड को देखें तो ये कार्ड कहता है कि या तो किसी लेवल पे किसी तरीके के चेंजेस मन ही मन आप लाना चाह रहे हैं, अगेन आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं, या फिर you know कुछ चेंजेस आपके पर्सनल फ्रंट में स्पेसिफिकली आ रहे हैं। और फिर से मैं कहूँगी कि ये सब के लिए डिफ़र कर सकते हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी थॉट, किसी बिलीफ सिस्टम को लेकर बहुत टाइम से आप अपने माइंड में ही अटका हुआ महसूस कर रहे थे और इस वीक कहीं उसी थॉट, उसी you know negative belief system को आप रिलीज़ कर रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि किसी जगह, किसी इंसान, किसी रिलेशनशिप से आप टेम्परेरीली या फिर परमानेंटली आगे बढ़ना चाह रहे हैं, मूव ऑन करना चाह रहे हैं या फिर मूव ऑन कर रहे हैं। और देखिए जो भी मूवमेंट हो रही है कहीं उसकी वजह से या अदरवाइज़ भी आप बहुत इमोशनल, बहुत सेंटिमेंटल चीज़ों को लेकर होते हुए दिख रहे हैं। और देखिए ये इमेच्योर इमोशंस या फिर इमेच्योर सेंटिमेंट्स ज़्यादा रहते हुए दिख रहे हैं। इनफैक्ट जेमिनीज हो सकता है कि आप अगेन बहुत मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को नहीं डील कर रहे हैं, आपका थोड़ा सा चाइल्डिश बिहेवियर है। तो देखिए इस चीज़ को भी अगर आप पाएँ तो ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। एंड गाइडेंस है आप लोगों के लिए स्प्रेड your wings का कार्ड है। और देखिए लिटरली अगर हम इस कार्ड को देखें तो ये कार्ड कहता है कि अपने पंख खोलें और अपनी उड़ान भरें, यानी कि जो आप अपनी ज़िंदगी के लिए चाहते हैं उस डायरेक्शन में आप एक्शन इनिशिएटिव्स लें, अगेन उस डायरेक्शन में एक उड़ान आप ज़रूर भरें। और जो भी चीज़ें आपको रिस्ट्रिक्ट कर रही हैं, लिमिट कर रही हैं,
अगेन उनको भी आप ओवरकम करें। और देखिए जेमिनीज़, मेरा मानना है कि सबसे बड़ी लिमिटेशन, सबसे बड़ी रिस्ट्रिक्शन हमारे नेगेटिव थॉट्स होते हैं, हमारे नेगेटिव बिलीफ सिस्टम्स होते हैं। और देखिए आप लोगों के लिए इस वीक के लिए मून का भी कार्ड है और मून भी कहीं किसी लेवल पे नेगेटिव एनर्जीज़ की या फिर नेगेटिव थॉट्स और बिलीफ सिस्टम्स की बात करता है। तो यहाँ पे देखिए गाइडेंस का कार्ड भी इन्हीं चीज़ों से ओवरकम करने की बात करता है, अपने गोल, अपने मकसद पे फोकस करके उस डायरेक्शन में एक्शन इनिशिएटिव्स लेने की बात करता है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए मार्स का कार्ड है और इसके हिसाब से रेड कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकता है एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।